दिल्ली की राउज आईएएस कोचिंग के बेसमेंट में तीन स्टूडेंट्स की मौत के मामले में आज Delhi High Court में सुनवाई हुई। कोर्ट ने पुलिस को इस मामले में पक्षकार बनाया और जमकर फटकार लगाई। कोर्ट ने मामले की जांच कर रहे अधिकारी को कल यानी गुरुवार को सभी फाइलें लेकर आने को कहा है। इस दौरान कोर्ट ने सवाल किया कि क्या अब तक किसी MCD अधिकारी को हिरासत में लिया गया है। अदालत ने यह भी पूछा कि क्या इस मामले में MCD के अधिकारियों की जांच की गई है। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि Old Rajendra Nagar में जल निकासी की उचित व्यवस्था नहीं है। अनाधिकृत निर्माण पुलिस की मिलीभगत से होते हैं, इसके बिना अनाधिकृत निर्माण नहीं हो सकते। सभी प्राधिकारी केवल जिम्मेदारी एक दूसरे की तरफ डालने में रुचि रखते हैं। उस क्षेत्र में इतना पानी कैसे जमा हो गया, यह सवाल उन्होंने पूछा और यह भी कहा कि यह कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जब अधिकारियों ने भवन को अधिकृत किया तो क्या उन्हें इसकी जानकारी नहीं थी? नालियां क्रियाशील क्यों नहीं हैं? आपने किसी राहगीर को गिरफ्तार कर लिया जो इलाके से गुजर रहा था, आपने MCD अधिकारियों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया? यह सवाल Delhi High Court ने पूछा है। मामले में कमिश्नर को व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में तलब किया गया और Delhi High Court ने MCD से कल तक हलफनामा दाखिल कर अब तक उठाए गए कदम के बारे में भी बताने के लिए कहा है। हाई कोर्ट ने फटकार लगाते हुए कहा कि दुर्भाग्य से बहुत से अधिकारी परस्पर विरोधी उद्देश्यों के लिए काम कर रहे हैं, बहुत ज्यादा दोषारोपण हो रहा है। दिल्ली के पूरे प्रशासनिक ढांचे की फिर से जांच की जानी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि हम इस मामले में जिम्मेदारी तय करने के लिए आदेश पारित करेंगे। ये इंफ्रास्ट्रक्चरल ब्रेकडाउन है। Delhi High Court ने अधिकारियों को शुक्रवार तक राजेंद्र नगर क्षेत्र में नालों पर से सभी अतिक्रमण हटाने का निर्देश दिया है। तो दिल्ली कोचिंग हादसे के बाद Delhi High Court अब एक्शन मोड पर है। आज सुनवाई करते हुए उन्होंने Delhi Police से सवाल किया कि रास्ते चलते राहगीर को तो गिरफ्तार कर लिया, लेकिन किसी MCD अधिकारी की गिरफ्तारी अभी तक क्यों नहीं की गई। साथ ही साथ Delhi High Court ने पुलिस पर मिलीभगत का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि बिना किसी पुलिस की मिलीभगत के अनाधिकृत निर्माण, अधि अनाधिकृत अतिक्रमण संभव नहीं है। तो एक्शन में Delhi High Court आया। ऐसे में माना जा रहा है कि अगली सुनवाई में Delhi High Court कुछ बड़ा एक्शन ले सकता है, कई जिम्मेदारों के खिलाफ तगड़ा एक्शन ले सकता है।